नमस्कार, मैं रिया और आप देख रहे हैं Doctor Saheb. आज हम High Blood Pressure के बारे में बात करने वाले हैं और इस विषय में हमारे साथ जानकारी साझा करने के लिए मौजूद है Dr. Vikas Singh. Doctor Saheb बिहार के जाने माने कार्डियोलॉजिस्ट है। तो Doctor Saheb, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में।
धन्यवाद।
High Blood Pressure के बारे में हम आपसे जानकारी लेना चाहते हैं कि लोगों को कैसे प्रभावित करता है।
देखिए, High Blood Pressure एक तो कि ये बहुत कॉमन बीमारी है और हर बार लोगों को तुरंत पता नहीं चलता कि उनको ब्लड प्रेशर है क्योंकि उनको तुरंत दिक्कतें नहीं होती। बट लॉन्ग टर्म की बात करें तो High Blood Pressure एक बहुत कॉमन वजह है हार्ट अटैक की या ब्रेन हेमरेज की या आँखों की रोशनी जाने की या किडनी फेलियर की। तो आगे आपको कई सारी बीमारियों की जड़ में देखेंगे आपकी ब्लड प्रेशर है और इसलिए इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट जगह हो जाता है डिस्कशन में भी और मरीजों के लिए उनको ख्याल रखने के ख्याल से भी।
तो ठंड का मौसम शुरू हो रहा है तो इसमें एक लोग लोग जो है, आम लोग क्या कर सकते हैं जैसे उनका जो ब्लड प्रेशर है वो नॉर्मल रहे, जो उच्च रक्तचाप वाले लोग हैं, और जैसे उनके हार्ट पे कोई असर ना पड़े।
तो जाड़ों में ब्लड प्रेशर के मामले जनरली बढ़ जाते हैं और बढ़ने की कई वजह हैं। जैसे ही वातावरण में ठंडक बढ़ती है तो आपकी जो ब्लड वेसल्स होती हैं उनमें कंस्ट्रिक्शन या संकुचन होता है, उस वजह से ब्लड प्रेशर बढ़ता है। कॉर्टिसोल या कुछ हार्मोन्स ऐसे होते हैं शरीर में जिनकी मात्रा में परिवर्तन आता है। कुछ खून गाढ़ा करने के तत्व हैं, फिब्रिनोजन है या जो बैड कोलेस्ट्रॉल है, जनरली उनकी मात्रा भी जाड़ों में देखी गई है कि बढ़ जाती है। तो इन सब वजहों से इनडायरेक्टली डायरेक्टली आपके हार्ट पे असर आता है, ब्लड प्रेशर्स बढ़ जाते हैं और सब मिलकर के हार्ट अटैक या Heart Failure के मामले बढ़ा देते हैं। तो जाड़ों में आपको अपने ब्लड प्रेशर को देखते रहना है, इवन if कि वो पहले से नॉर्मल रहा था, आप चेक करके देखें, अगर ब्लड प्रेशर बढ़ गए हैं तो शायद आपको अपनी दवाइयों को उसी हिसाब से एडजस्ट करने की ज़रूरत पड़ेगी।
तो फिर किस तरीके से इस समय ध्यान दे सकता है कोई इंसान अपने, अगर वो High Blood Pressure का मरीज है तो किस तरीके से ध्यान दे सकता है उसे समस्या ना हो?
अपने एक तो कि ब्लड प्रेशर की नियमित जांच करें। लोग इस भरोसे बैठे रहते हैं कि उनको कोई दिक्कत होगी तो उनको महसूस होगा, ऐसा नहीं है। ब्लड प्रेशर को जनरली हम लोग साइलेंट किलर कहते हैं। साइलेंट किलर कहने का मतलब कि वो आपको कोई तकलीफ नहीं दे लेकिन सीधे जान पर दिक्कत डाल सकती है। तो आप अपना ब्लड प्रेशर का नियमित जांच करें, तभी आप समझ सकते हैं कि आपकी ब्लड प्रेशर की क्या लेवल्स चल रही है। और ये एक इतनी आसान चीज़ है, आज के दिन में घर पे नापने के लिए ब्लड प्रेशर की मशीन्स मौजूद हैं। तो हर कोई को अपने घर में एक मशीन रखनी चाहिए, उसको प्रॉपरली यूज़ करना आना चाहिए। और हम ऑटोमेटिक मशीन्स की बात कर रहे हैं, पारे वाली मशीन की ज़रूरत घर में ब्लड प्रेशर नापने के लिए बिल्कुल नहीं है। तो उसको नापें, अगर आपको ब्लड प्रेशर लगता है कि वो नॉर्मल रेंज से डेविएशंस हैं, गड़बड़ हैं, तो अपने डॉक्टर से सलाह लें।
तो कोई कैसे समझ सकता है कि जैसे नॉर्मल इंसान भी है और तो वो कैसे समझ सकता है कि उसका जो हाई ब्लड प्रेशर का वो मरीज़ बनता जा रहा है?
जैसा हमने कहा कि ये सिम्टम्स लक्षण नहीं देता, तो जब तक आप इसकी जांच नहीं करेंगे तो ये पता नहीं चलेगा। तो इसलिए आज के दिन में कहा जाता है कि अगर आपकी उम्र 25 साल से ज़्यादा हो गई है तो साल में एक बार आप अपनी ब्लड प्रेशर की जांच ज़रूर करवाएं, तभी पता चल पाएगा कि आपको ब्लड प्रेशर है या नहीं है। और यही वजह है कि कई बार बिल्कुल नॉर्मल लोग जो आकर के क्लिनिक में हम लोगों से मिलते हैं, जिन्हें कोई दिक्कत नहीं है, जो बहुत एक्टिव हैं, उनको भी पहली बार पता चलता है कि उनकी ब्लड प्रेशर की शिकायत है। तो बिना नापे कोई इसकी सिम्टम्स नहीं है स्पेसिफिक। कई बार जब आपको सिम्टम्स पता चलती है, किसी को सिर में दर्द रहने लगा या किडनी फेलियर हो गया या ब्रेन हैमरेज हो गए, तब तक कहानी बहुत आगे बढ़ चुकी होती है। तो एक सिंपल सा रूल रखिए, साल में एक बार अपने ब्लड प्रेशर की जांच कीजिए। इवन if आपको ब्लड प्रेशर की शिकायत नहीं है, तभी आप समय रहते ब्लड प्रेशर की जानकारी प्राप्त कर पाएंगे।
तो लोग इससे बचने के लिए किस तरीके से बचाव कर सकते हैं?
हाँ, और कुछ हेल्दी लाइफस्टाइल आप अपना करके ज़रूर कुछ हद तक ब्लड प्रेशर से बच सकते हैं। हालांकि हर बार ये आपके हाथ में नहीं होगा। फैमिली हिस्ट्री होती है कुछ लोगों में, कुछ लोगों के मम्मी पापा लोगों को भी अगर ब्लड प्रेशर रहा है तो उनको ब्लड प्रेशर होने के चांसेस उनके लाख अच्छी चीज़ों करने को करने के बावजूद रहते हैं। बट जैसा हम लोग बात करते रहे कि कुछ मॉडिफाइबल फैक्टर्स हैं, वजन अगर नियंत्रित है, अगर आपकी दिनचर्या में आप टहलने घूमने के लिए कुछ जगह रखते हैं, खान पान में अगर आप तेल घी मसाले आदि का इस्तेमाल कम रखते हैं, फल और सब्जियों का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं, तो मेरे ख्याल से ब्लड प्रेशर से काफ़ी हद तक बच सकते हैं। और हाँ, तंबाकू से बचना है और स्ट्रेस लेवल कम करना है, एंग्जाइटी ज़रूर कम करना है, नींद एक प्रॉपर ज़रूर हो छः घंटे की। ये एक बात सब लोगों को समझनी है, क्योंकि स्लीप डिप्रिवेशन, अगर लंबे समय तक आपकी नींद पूरी नहीं हुई तो वो भी ब्लड प्रेशर भी बढ़ा सकती है और ब्लड प्रेशर के अलावा हार्ट के कई अलग बीमारियों को पैदा कर सकती है।
जैसा कि आपने धूम्रपान का ज़िक्र किया था, तो अगर बहुत से लोग होते हैं कि धूम्रपान के आदी हो जाते हैं, वो उन्हें वो ऐसा ना करें तो उन्हें बेचैनी होने लगती है, समस्याएं हैं उनके साथ, तो फिर किस तरीके से जो इसे छोड़ सकते हैं ताकि उन्हें ब्लड प्रेशर की समस्या ना हो?
धूम्रपान के साथ यही दिक्कत है, एक बार लत लगने की का मतलब ही होता है कि आपके लिए उसको छोड़ पाना मुश्किल होगा, आपके शरीर को उसकी तलब होगी, आपको कुछ समय बीतेगा धूम्रपान किए बिना तो तरह तरह के सिम्टम्स, घबराहट, बेचैनी, पसीना आना, इरिटेशन, इरिटेबिलिटी, ये सब चीज़ें होने लगती हैं। एक तो कि स्ट्रॉन्ग विल पावर की ज़रूरत होगी, आपको मन में बैठाना होगा कि हमको इससे बाहर निकलना है। कई दफ़े हो सकता है कि तुरंत से ये मुमकिन ना हो, आप धीरे धीरे उसकी मात्रा कम कर करके कहानी ख़त्म कर सकते हैं। आजकल कुछ च्युइंगम्स वगैरह भी आते हैं, निकोटेक्स च्युइंगम्स आते हैं, आप उनका इस्तेमाल कर सकते हैं, वो टोबैको से बाहर निकलने में आपकी मदद करेंगे। जिस समय आपको लगे कि अभी तंबाकू लेने की इच्छा हो रही है, उस समय आप अपने आप को कहीं और बिजी कर लें, दोस्तों के साथ बिजी हो जाएं, कुछ कोई और एक्टिविटीज़ में खुद को संलग्न कर लें, तो शायद इससे बाहर निकलने में जल्दी मदद मिलेगी।
तो शुक्रिया Doctor Saheb, जो आपने इसके बारे में हमारे साथ जानकारी साझा की उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you.
तो आप Dr Vikas Singh को सुनाए थे, जिन्होंने High Blood Pressure के बारे में हमारे साथ जानकारी साझा की है। इस विषय में आपकी क्या राय है हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें और Doctor Saheb से आपके क्या सवाल है हमें कमेंट कर या मेल के माध्यम से भेज सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया।